रेफ्रीजरेटर अंदर रखी हुई वेजीटेबल्स और पानी को तो ठंडा करते हैं लेकिन इसके पिछे जो एक्यूप्मेंट्स लगे रहते हैं उनका टेंप्रेचर इतना ज्यादा हाई होता है कि हम उन पर खाना पका सकते हैं तो फ्रीज के बाहर इतना ज्यादा टेंप्रेचर और अंदर की तरफ एकदम ठंडा ठंडा यह कैसे पोसिबल है इसके अलवा कई बार जब फ्रीज खराब होता है तो हमारे दिमाग में एक ही बात आती है कि इसकी गेस खतम हो गई होगी लेकिन दोस्तों ऐसा कुछ भी नही होता है इसके पिछे की साइन्स इस वीडियो में 3D एनिमेशन की हेल्प से समझते हैं जो रेफ्रीजरेटर का हर्ट होता है वह है कंप्रेसर होता है यह एक रिसिप्रोकेटिंग टाइप कंप्रेसर है इसके अंदर एक सिंगल फेज इंडेक्शन मोटर होती है जब यह मोट रोटेट करती है तो इससे जुड़ा हुआ पिस्टन कुछ इस तरीके से मोह करता है और यहां पर जो गेस होती है उसको कंप्रेस करके पंप करने का काम करता है इन कंपोनेंट्स की वर्किंग रेफ्रीजरेटर की बोड़ी को थोड़ा सा साइड में रखकर अच्छे से करते हैं जब कंप्रेसर इस गेस को कंप्रेस करता है तो इसका टेमप्रेचर 90 डिग्री सेंटिग्रेट तक इंक्रीज कर देता है और प्रेशर 8 बार तक बढ़ा देता है और इस गेस को हम रेफ्रीजरेंट भी बोलते हैं अब यह टेमप्रेचर और प्रेशर बहुत ज्या और इस ट्यूब से जब हाई टेमपरेचर वाला रेफ्रिजरेंट फ्लो करता है तो बाहर के इनवायरमेंट से हीट एक्सचेंज करने लग जाता है क्योंकि कंडेंसर कोईल का टेमपरेचर बहुत जादा होता है और इनवायरमेंट का टेमपरेचर बहुत कम तो रेफ्रिजर ट्यूब से टच रहते हैं तो condenser tube का temperature कुछ इन में transfer हो जाता है और environment से यह heat को exchange करके refrigerant को ठंडा करने में help करते हैं जब refrigerant इतना लंबा रास्ता तै करके condenser coil से बाहर निकलता है तो इसका temperature 45 degree centigrade तक reduce हो जाता है और जब temperature down आता है तो gas liquid में बदलने लग जाती है इसको थोड़ा आसानी से समझे तो जब हम पानी को गरम करते हैं तो वेपर में बदल जाता है और जब उनको ठंडा करते हैं तो वापस liquid में बदलने लग जाता है तो ठीक ऐसा ही इस gas के साथ में होता है condenser unit से जब gas बाहर निकलती है तो यह थोड़ी ठंडी होकर liquid में बदलना शुरू हो जाती है अब condenser unit से निकल कर यह refrigerant जाता है capillary tube के पास में capillary tube कुछ इस टाइप का एक copper की tube होती है जिसका diameter 0.5 mm से लेकर 2.2 mm तक होता है और इसकी length maximum 5 मेटर तक हो सकती है capillary tube एक throttle device होती है जो high pressure को low pressure में बदलने का काम करती है और यही वह device है जो refrigerant को एकदम ठंडा भी कर देती है इसको थोड़ा समझने की कोशिस करते है capillary tube सिरफ और सिरफ एक copper की tube होती है और इसमें ना कोई electricity दी जाती है ना ही इसमें कोई moving part होता है जो pressure drop होता है वह है इस tube की length के direct proportion में होता है और diameter के inverse proportion में होता है तो जैसे जैसे इस tube का diameter कम होता जाएगा तो pressure drop बढ़ता जाएगा और हम length भी increase कर देते हैं diameter के साथ में तो pressure drop और ज़्यादा increase हो जाएगा अब pressure drop का आपको simple मतलब समझने की जरूरत है pressure drop बढ़ रहा है मतलब pressure का drop जो है वह बढ़ता जा रहा है यानि actual में pressure कम हो रहा है तो जब refrigerant इस capillary tube से बाहर निकलता है तो उसका pressure drop होकर 0.6 बाहर तक पहुँच जाएगा और जब इतना pressure का drop हो जाएगा तो temperature भी reduce हो जाएगा तो जब इस tube के अंदर refrigerant enter हो रहा था तो उसका temperature था 45 degree centigrade और जब बाहर निकलेगा तो उसका temperature minus 16 degree centigrade तक पहुँच जाएगा और जब temperature इतना कम हो जाएगा तो 75% जो gas थी वह liquid में बदल जाएगी रेफ्रिजरेटर के अंदर free on gas काम में लेते हैं जिसका nature होता है वह बहुत जल्दी ठंडी होकर liquid में भी बदल जाती है और बहुत जल्दी गरम होकर vapor में भी बदल जाती है इसलिए fridge के अंदर इसी gas को काम में लेते हैं दोस्तो आज मैं आपको एक बहुत बहुत बैतरीन चीज दिखाता हूँ यह fever website है यहाँ पर मैंने 3D artist को सर्च किया है और यह कोई artist है जो सिरफ 3D animation का model design करके animation करने का 25,000 रुपई चार्ज करता है और इस website पर आपको खुद को जाकर देखना है और यह website तो सिरफ एक example है इसके अलावा डेरों ऐसे field है जहाँ पर animators की बरपूर demand पड़ी है जब 3D animation का इतना जबरदस्ट future है इंडियन इंडस्ट्री में तो आप किस चीज का wait कर रहे हो आप live अड़ा को ही देख लो जैसे ही हमने 3D animation सुरू किया अपने channel की growth एकदम से बढ़ गई और मैं चाहता हूँ कि live अड़ा के साथ में आप भी grow करो और एक basic से expert बनने की approach को द्यान में रखते हुए हमने बैतरीन 3D animation का course डिजाइन किया है हमारा मकसद है आपको सिखाना इसलिए हमने इस course की एकदम basic fee रखी है जो आपके 3 महीने के phone recharge के बराबर ही है दोस्तो हम हाथ बढ़ा रहे हैं आप सुरुआत तो कीजिए अपने future को बैतर बनाने की वीडियो को पूरा देखने के बाद में description में website का link दिया हुआ है वहाँ से course जोइन कर सकते हो अब topic पर वापस आते हैं capillary tube के आगे लगा रहता है strainer जो एक filter का काम करता है और refrigerant को एकदम pure form में आगे बेशता है ताकि आगे कोई tube में block ना आ जाए इस trainer से निकला हुआ refrigerant पहुंसता है evaporator coil के पास में और evaporator coil भी एक tube ही होती है और यह refrigerator का जो box होता है उसके अंदर की तरप होती है सिरफ यही coil है जो refrigerator की body में set रहती है बाकी पूरा mechanism बाहर ही रहता है refrigerator में जो सबसे उपर का box होता है जिसको हम freezer बोलते हैं वहाँ पर यह coil लगी रहती है और इसका effect सबसे ज़्यादा freezer में ही होता है इसलिए इस box में बरफ आसानी से जम जाती है क्योंकि इस coil के अंदर एक बहुँ ज़्यादा ठंडा liquid refrigerant flow कर रहा है तो freeze के अंदर जब हम कोई vegetable या fruit रखते हैं तो उसकी गर्मी को इस coil में चल रहा refrigerant exchange कर लेता है अपनी ठंड को vegetable को दे देता है और गर्मी को अपने पास में लेकर आगे निकल जाता है यदि एक गरम और एक ठंडी बोल पास में रखी हूई है तो गरम बोल ठंडी बोल को थोड़ा सा गरम कर देगी और ठंडी वाली बोल गरम वाली को थोड़ा ठंडा कर देगी इस तरीके से दोनो अपनी एनरजी को exchange करती रहेगी तो ठीक ऐसा ही freeze में होता है जब evaporator coil फ्रीज में रखे हुए किसी भी vegetable fruit की गर्मी को exchange करती है तो इसके अंदर जो liquid flow हो रहा है वह वापस vapor में बदलने लग जाता है गरम होकर यानि वापस gas में बदलने लग जाता है और जब यह gas evaporator coil से बाहर निकलती है तो वापस फिर से इसको compressor के पास में बेजा जाता है लेकिन यहाँ पर एक बहुत बड़ी problem आती है जब refrigerant evaporator coil से बाहर निकलता है तो वह पूरा gas में नहीं बदल पाता है क्योंकि कई बार होता है कि fridge में कुछ रखा हुआई नहीं है तो refriger किस से heat को exchange करेगा और जो compressor unit होती है उसमें यदि refrigerant एक भी बूंद liquid foam में चला गया तो उसमें तो motor होती है और motor खराब हो जाएगी और फिर पूरा compressor बदलना पड़ेगा क्योंकि इसको खोल कर ठीक नहीं किया जा सकता इसलिए compressor के पास में accumulator को set किया जाता है जो evaporator coil से आ र उसके बाद में फिर से वही process चलती है तो refrigerator का जो system होता है वैं close loop में काम करता है यदि कोई leakage हो जाए तो ही refrigerator की gas खतम हो सकती है otherwise इसकी gas lifetime तक चलती है लेकिन आप कई बार notice करोगे फ्रीज में कि जो evaporator coil है उसको बहुत struggle करना पड़ता है आपने गर्मियों में देखा होगा जब हम किसी glass में एकदम ठंडा पानी या cold drink डाल देते हैं तो उसके चारों तरप पानी की बूंदे जम जाती है तो ठीक ऐसा ही evaporator coil के साथ में होता ह फ्रीज के अंदर जो भी थोड़े बहुत water vapor होते हैं जब coil ठंडी होती है तो उसके पास में चिपक जाते हैं और coil के चारों तरप ही बरप जम जाती है जिसकी वज़े से evaporator coil सही से heat exchange नहीं कर पाती है और evaporator coil liquid को gas में नहीं बदल पाती है इसलिए evaporator coil के चारों तरप एक heater coil कोईल भी लगी रहती है जो हर 5-6 गंटे बाद में ओन होती है और evaporator coil के ऊपर कोई बरप जमी हुई है तो उसको हटा देती है और यह बरप पिगल कर पीछे की तरप एक container में पानी के रूप में collect हो जाती है इवेपोरेटर coil सिर्फ फ्रीजर में ही लगी रहती है ऊपर की तरप बाकी नीचे बचे विए फ्रीज में ठंड का effect देने के लिए फैन लगे रहते हैं जो फूरे फ्रीज को cool करते रहते हैं तो फ्रीज में दिमाग भी होता है और उसका दिमाग का नाम है thermostat जब हम cooling effect को कम या ज्यादा करते हैं तो उस time thermostat compressor की speed को कम या ज्यादा करके temperature को control करता है यदि हम फ्रीज का temperature बढ़ा देते हैं तो उस condition में thermostat compressor को slow speed में rotate करवाएगा जिसकी वज़े से compressor कम gaze को pump कर पाएगा और कम cooling effect दिखेगा जो deep freeze होते हैं उनमें condensing coil का structure बदल दिया जाता है जो कुछ इस type का होता है और उसमें एक fan लगा रहता है जो condensing coil की गर्मी को बाहर निकालने का काम करता है बाकी काम करने की processing सबी freeze की एक ही जैसी होती है दोस्तो 3D animation की बहतरीन skill को सीखने के लिए description में द करता हूँ दोस्तों आपको वीडियो अच्छा लगा होगा अच्छा लगा तो आप channel को subscribe और वीडियो को like करके जरूर से जाना thank you